आपको अगर ईश्वर बोलेगा, मेरा बेटी, मेरा बेटा, तुम्हारा जिंदगी जो है, तुम्हारा जो समय जो है, ये 2024 तक ही है, इसका बाद में तुम इस दुनिया में नहीं रहेगा, इसका बाद तुम इस दुनिया से चला जाएगा। तो ऐसे होने से आप क्या क्या चीज करेगा, क्या चीज को आप सबसे ज्यादा प्यार करेगा, क्या चीज को आप सबसे ज्यादा पाने का कोशिश करेगा, क्या चीज में आपका मन जो है लगेगा। प्रभु यीशु मसीह मार्क चैप्टर 8 वर्स 36 में ऐसा बोला, एक इंसान जो है पूरा पृथ्वी को भी पाके अपना आत्मा को खो देने से उसका क्या लाभ होगा। हम लोग इंसान लोग जब जिंदा होता है, हम लोग बहुत कम लोग इस दुनिया से जाने का बात को सोचता है। हम लोगों को लगता है हम लोगों का पास में बहुत ज्यादा समय है, इसीलिए दुनिया में आप देखो आदमी जो है पैसा का पीछे भाग रहा है और पूरा पैसा को पाने के लिए पूरा जी जान लगा रहा है, और बड़ा गाड़ी चाहिए होता है, और बड़ा घर चाहिए होता है, और थोड़ा पैसा चाहिए होता है। तो ये दौड़ में वो लगा रहता है। इंसान जो है ये दौड़ में लगा रहता है कि और थोड़ा जमीन हो, और थोड़ा मिथुन हो, और थोड़ा गाय बकरी हो, और थोड़ा मुर्गी हो मेरा। ये सोच जो है आदमी का अंदर में रहता है और इसीलिए वो पूरा कोशिश करता है उस चीज को पाने के लिए, और इसी कोशिश में वो बहुत सारा चीज को खो भी देता है। हो सकता है ईश्वर को खो दे, हो सकता है परिवार का साथ में जो समय बिताना चाहिए था, जो परिवार का साथ में रहना चाहिए था, और या प्रार्थना फास्टिंग में जो समय बिताना चाहिए था, वचन में जो समय बिताना चाहिए था, उसमें वो काम नहीं करता है। और बहुत लोग इतना मतलब सोच सोच के कैसे मेरा बिजनेस को बढ़ाएगा, वो कैसे करके हम और आगे बढ़ेगा, ये सोच के और थोड़ा चाहिए बोल के वो इतना मतलब मेंटली फिजिकली इतना वो कोशिश करता है, इतना वो दौड़ भाग, इतना मतलब दिमाग जो ऑक्यूपाई होता है, धीरे धीरे करके उसका शरीर भी बीमार हो जाता है, शरीर भी थक जाता है।
और ऐसे में वो दूसरा को भी भूल जाता है, अपना आप को भी भूल जाता है, दूसरा को भी भूल जाता है। यीशु मसीह जो है एक कहानी बताया है। इस कहानी में हम ऐसा ही एक व्यक्ति को आज हम लोग देखेगा। ये कहानी जो है प्रभु यीशु मसीह का मुंह से निकला वाला, उन्होंने डायरेक्टली बोला वाला ये कहानी है। जो कुछ भी अभी हम बोल रहा है वो ये कहानी में हम लोगों को दिखाई देता है। ये कहानी में हम लोगों को दिखाई देता है दो आदमी का बारे में, जिसको हम लोग Luke चैप्टर 16 वर्सेस 19 से 31 में पढ़ने से हम लोग को मिलता है। Rich Man and Lazarus बोल के ये पैराबल है, यानी कि यीशु मसीह ये पैराबल से, ये कहानी से वो कुछ मैसेज दे रहा है, कुछ संदेश दे रहा है, कुछ ज्ञान दे रहा है, कुछ वार्निंग दे रहा है हम सबको। तो ये कहानी में दो कैरेक्टर है, यानी कि दो आदमी का बारे में है ये। एक आदमी जिसको धनी आदमी बोला गया है, यानी कि उसका खासियत क्या है, वो बहुत ज्यादा धनी है। और वो कपड़ा कैसा पहनता था, पर्पल कलर का कपड़ा, यानी कि उस जमाना में पर्पल कलर का कपड़ा जो है सिर्फ राजा और बहुत ज्यादा धनी वाला आदमी लोग पहनता था। और यहां में सबसे पहले बोला है वो धनी आदमी जो है पर्पल कलर का कपड़ा पहनता था और फाइन लिनन, यानी कि उनका पूरा अंदर का कपड़ा भी बहुत ही ज्यादा एक्सपेंसिव होता था, यानी कि बहुत ही महंगा वाला। और दो नंबर में यहां में बोलता है कि वो हर दिन पार्टी जैसा करके खाता था, यानी कि अलग अलग प्रकार का टेस्टी टेस्टी वाला खाना, अलग अलग प्रकार का देश विदेश का खाना वो पार्टी जैसे करके खाता था। और उसी का गेट का, क्योंकि वो धनी आदमी है तो इसीलिए उसका घर का चारों ओर पूरा दीवार है और एक गेट है। वो गेट का सामने में एक गरीब आदमी जिसका नाम यहां पर Lazarus बोला है, वो रहता था। वो Lazarus जो है पूरा घाव से भरा हुआ है, वो बीमार है, उसका शरीर जो घाव से भरा हुआ है। और वो ये इच्छा रखता था कि ये धनी आदमी जो है हमको कुछ उसका बचा कुचा में से कुछ हमको खाने को दे। इसीलिए उसका आस पड़ोस का या रिलेटिव लोग क्या करता था कि उसको वो धनी आदमी का घर का गेट का सामने में ला के रख देता था, ताकि ये अमीर आदमी जो उसको देख के दया करके कुछ खाने को दे या कुछ उसका मदद करे।
लेकिन ऐसा नहीं होता है उसका साथ में। वो जो इच्छा लेके रखा वाला, क्योंकि उस जमाना में क्या होता था कि जो बहुत ज्यादा गरीब आदमी है, जिसका कोई नहीं है, बहुत गरीब है, ऐसे लोगों को धनी धनी घर का गेट का पास में छोड़ देता था और वो लोगों को समाज भी मदद करता जरूर था, लेकिन भी इतना गरीब है कि पूरा डिपेंडेंट है और शरीर से भी बीमार है। तो इसीलिए ये गरीब आदमी जो है उस अमीर आदमी का घर का गेट में इंतजार करता था कि ये अमीर आदमी जो आए और कुछ उसको दे। और इवन कुत्ता लोग भी ये Lazarus का घाव लोग को आके चाटता था। इसका हालत जो इतना खराब था। एक आदमी है पूरा टॉप में है, कपड़ा इससे अमीर राजा का जैसा पहनता है, राजा का जैसा खाता है, इतना अमीर है। और एक इतना गरीब है कि खाने के लिए कुछ नहीं है, बीमार भी है और कोई उसका देखभाल करने वाला नहीं है। तो इसीलिए वो अमीर आदमी का घर का गेट का सामने में। दोनों का सिचुएशन जो है, एक जो ऐसा लग रहा है कि पूरा स्वर्ग में है और दूसरा जो है पूरा नरक में है। एक जो पूरा दुनिया भर का खुशी, दुनिया भर का आराम, दुनिया भर का मजा ले रहा है, और दूसरा जो है दुनिया भर का दर्द, दुनिया भर का दुख, दुनिया भर का तकलीफ को सह रहा है। दोनों का सिचुएशन जो है बिल्कुल ऑपोजिट है। एक जो है पूरा खुशी से रह रहा है, पार्टी कर रहा है, कोई बीमारी नहीं है। एक जो है बीमार है, तकलीफ है, दुख दर्द सब कुछ लेके बैठा हुआ है, अकेला है। तो ये दोनों का सिचुएशन जो बिल्कुल भी मेल नहीं खाता है, ऑपोजिट। और दूसरा क्या होता है कि दूसरा पल में ही हम लोगों को क्या पता चलता है कि समय आया, Lazarus मर गया, यानी कि Lazarus मर गया। और वचन बता रहा है कि उसको एंजल्स लोग जो है अब्राहम का बुसुम में ले जाता है, यानी कि स्वर्ग में ले जाता है। और अमीर आदमी मरता है, लेकिन वो जो है हेडिस में चला जाता है, यानी ये नरक में चला जाता है। वो भी रिवर्स हो गया। पहले तो एक तो बहुत ही ज्यादा मजा में था वो अमीर आदमी, अभी क्या हो गया, मर जाने के बाद में टॉर्मेंट, यानी कि तकलीफ, दुख, वो दर्द को सहने के लिए वो नरक में चला गया। एक जो है स्वर्ग में चला गया। यहाँ हमें कुछ कुछ बात हम लोगों को समझना है। पैसा जो पाप नहीं है, प्रेज द लॉर्ड। आप लोग ध्यान से सुनिए। आप लोग सोचता होगा यहाँ में तो ऐसे तो हम लोग कोई भी इतना अमीर आदमी नहीं है जितना यह कहानी में हम लोगों को दिखाई दे रहा है। हम लोग सब आम आदमी लोग हैं। अमीरी जो कभी भी पाप नहीं है। वचन में देखेगा आप बहुत सारा, जोब बोलिए, अब्राहम बोलिए, जोसेफ द एक न्यू टेस्टामेंट में जोसेफ एबरमती, वो भी बहुत ही अमीर आदमी था। ऐसे करके वचन में बाइबल में देखने से बहुत सारा अमीर आदमी, धर्मी आद, अमीर आदमी लोग था ना। पैसा भी है और साथ में धर्मी भी है।
और दो नंबर में आप लोग सोचता होगा कि गरीब होना जो है स्पिरिचुअल है, वो भी नहीं है। पैसा जो पाप नहीं है, लेकिन वो पैसा को आप कैसे देखता है और वो पैसा से क्या करता है उससे डिसाइड होता है वो पाप होगा ना, हाँ, वो आपके लिए ब्लेसिंग होगा ना। पैसा से क्या करेगा और वो पैसा को कैसे देखता है उससे आ, पाप या ब्लेसिंग उसको डिसाइड किया जाएगा। इंग्लिश में बोलता है एटीट्यूड ना, आप वो पैसा से क्या करता है और वो पैसा को आप कैसे देखता है ना, तो उससे पता चलेगा। तो अमीर होना पाप नहीं है और ये अमीर हो गया इसीलिए वो नरक चला गया, वो भी नहीं है। ये स्टोरी में जब हम लोग ध्यान से देखता है तो अब ये दोनों जो है रिवर्स हो गया। एक जो है अब्राहम का पास पहुंच गया, यानी कि स्वर्ग में पहुंच गया Lazarus जो है, और अमीर आदमी जो है नरक में। Lazarus का मतलब होता है ईश्वर जिसको मदद करता है। ओल्ड टेस्टामेंट से निकला वाला नाम इलाइजर से, जिसका मतलब है कि ईश्वर जिसको मदद करता है। अब यहां में ये आदमी जो है तकलीफ में है, अमीर वाला आदमी जो तकलीफ में है, नर्क में, आग में पूरा जल रहा है, तो स्वर्ग में देख के देखा है तो Lazarus तो पूरा अब्राहम का पास में बैठ के पूरा शांति से, खुशी से, पूरा एंजल्स लोगों का बीच में है, मजा में है। तो इसीलिए ये अमीर वाला आदमी जो अब्राहम को बोलता है, ओ पिता अब्राहम, ये जूइश आदमी था इसीलिए अब्राहम को पिता बोल रहा है। जूइश लोग जितना भी है वो अब्राहम से निकला वाला, तो इसीलिए पिता अब्राहम Lazarus को भेजो और उसका उंगली को पानी में डुबा के मेरा जीभ को थोड़ा भिगोने दो ताकि हमको थोड़ा सुकून मिले। लेकिन अब्राहम जो है उसका रिक्वेस्ट को मना करता है, क्योंकि अब्राहम यहां में बताता है, अब्राहम जो बोलता है, तुम जो अपना समय में बहुत ज्यादा मजा किया ना, बहुत ज्यादा अच्छा चीज को खाया है, और Lazarus जो है तकलीफ में था। यहां मैं बता रहा है तुम जब जिंदा था, अब्राहम जो बता रहा है उस आ, अमीर वाला आदमी को कि तुम जो है अपना जीवन में बहुत मजा लिया है और ये जो है तकलीफ में था Lazarus. और दूसरा यहां में बोल रहा है अभी वो तो आराम में है, खुशी में है और तुम तकलीफ में है। ये सब का बावजूद भी आप और हम लोगों का बीच में एक बहुत ही एक ऐसा दीवार है, एक ऐसा चीज है कि आप ना उधर से यहां आ सकता है, ना हम वहां से वहां, हम लोग यहां से वहां जा सकता है, ये पॉसिबल नहीं है। There is a great chasm between us and you. यहां में वचन जो ऐसे बोल रहा है, तो इसका मतलब है कि यहां से वहां नहीं जा सकता है, इसलिए तुम्हारा रिक्वेस्ट को वो पूरा नहीं हो सकता है। कोई भी यहां से वहां नहीं जा सकता है। एंड फिर दूसरा रिक्वेस्ट करता है वो अमीर आदमी जो बोलता है, मेरा पिता का घर में और पांच भाई हैं, Lazarus को भेजो वहां पर ताकि वो जो है बताए ये सबको ना कि ऐसा होता है बोल के बताए। लेकिन फिर अब्राहम बोलता है नहीं, उन लोगों के लिए मोसेस और प्रोफेट है, यानी कि उन लोगों के लिए ऑलरेडी वचन है और मूसा का दिया वाला नियम है, तो उनको सुन के वो मन को फिराएगा। जरूरी नहीं है कि एक मरा वाला आदमी दोबारा वापस जाके उन लोगों को वार्निंग दे, तो उससे वो लोग विश्वास करेगा, उससे वो लोग रिपेंट होगा। क्योंकि ये अमीर आदमी चाहता था कि उसका भाई लोग यहां पर ना आए, उसका जैसे तकलीफ को ना सहे, इसलिए अब्राहम से रिक्वेस्ट कर रहा है कि Lazarus को भेज दो ताकि वो वार्न करे। लेकिन यहां पर अब्राहम जो है कहता है उन लोगों के लिए ऑलरेडी प्रॉफिट्स और मोसेस है, यानी कि उन लोगों के लिए वचन है। फिर से तीसरा बात वो यहां पर यह बोल रहा है कि अगर कोई मरा वाला जाके उन लोगों को बोले तो वो लोग रिपेंट हो सकता है, यानी कि ये जो अमीर आदमी है इसका भाई लोग भी ऐसा ही है, रिपेंट नहीं है। तो इसीलिए मर गया वाला आदमी से कोई जिंदा होके जाने से वो लोग विश्वास करेगा होगा। तो फिर अब्राहम जो बोल रहा है, if they do not hear Moses and the prophets, neither will they be convinced if someone should rise from the dead. अगर वो लोग परमेश्वर का वचन को सुन के भी मन को नहीं फिराता है तो ऐसा होने से तो कोई मर गया आदमी आके वो लोगों को बताने से भी वो लोग विश्वास नहीं करेगा। तो अब ये कहानी में हम लोगों को क्या प्रभु यीशु मसीह बताया है, दो आदमी, एक का नाम बताया गया है Lazarus और दूसरा का अमीर आदमी बोल के बोला है। एक जो है पूरा जिंदगी का मजा लिया ले रहा था और दूसरा जो है पूरा तकलीफ को ले रहा था, तकलीफ हो रहा था। ए दोनों मर गया, टाइम आया, दोनों का समय आया, दोनों मर गया, एक स्वर्ग चला गया, Lazarus स्वर्ग चला गया, अमीर आदमी नरक चला गया। अमीर आदमी नरक से अब्राहम को रिक्वेस्ट किया है, तीन रिक्वेस्ट किया, तीन है दो है, लेकिन तीन बार वो बात किया है यहाँ पर कहानी में। सबसे पहले Lazarus को भेजने के लिए बोला है, वो रिक्वेस्ट को अब्राहम डिनाई किया है। दूसरा ये बोला है कि Lazarus को भेज के उसका जो पांच भाई है उसको वार्निंग देने के लिए, ताकि मन फिराए, ताकि मेरे जैसा करके वो लोग ना मर जाए। लेकिन उसको भी अब्राहम जो मना कर दिया, बोला है कि ऑलरेडी वचन है, उसको सुन के वो लोग मन फिराएगा। लेकिन फिर उसको काउंटर रेस्पॉन्स देते हुए अमीर आदमी जो बोला है, अगर कोई मर गया वाला आदमी से जिंदा होके वो लोगों को बताने से तो विश्वास करेगा होगा, बोल के वो लोग यहाँ पर, अ, वो अमीर आदमी जो बोलता है। फिर अब्राहम जो बोलता है, अगर वो लोग वचन को सुन के वो लोग मन नहीं फिराता है, वचन में वो लोगों का सुन के मन नहीं फिराते बोलने से मर गया वाला आदमी जिंदा होने से भी और वचन को बताने से भी वो लोग विश्वास नहीं करेगा। अब यहां पर ये बात जो है समाप्त होता है। अब यहां में हम लोगों को क्या दिखाई देता है, चार ऐसा बात हम लोगों को सीखने को मिलता है ये कहानी से। चार बात, चार वार्निंग आप बोल लीजिए, चार लेसन आप बोल लीजिए, हम लोगों को दिखाई देता है यहां पर। सबसे पहला हम लोगों को यहां क्या दिखाई दे रहा है, रिपेंटेंस, यानी कि हम लोगों को तभी मन को फिराना है जब हमारा पास में समय होता है। Praise the Lord, hallelujah. हम लोग देरी करता है, बहुत सारा लोग होता है, हम लोग सोचता है ईश्वर का साथ में हम अगला आने वाला साल को हम अच्छा से हम विश्वास करेगा ईश्वर को, हम जो बुरा काम है आने वाला साल से हम छोड़ देगा, मेरा जो गरब खराब खराब आदत है आने वाला साल से, आने वाला महीना से छोड़ेगा हम। हम आने वाला महीना से हम अच्छा से प्रार्थना फास्टिंग करेगा, हम आने वाला साल से हम रेगुलर चर्च जाएगा, हम आने वाला समय को ये करेगा, आने वाला समय से हम ये नहीं करेगा। हम लोग ऐसा सोच रखता है। लेकिन यहां पर हम लोगों को क्या दिखाई दिया बोलने से, देरी क्या है। कौन देरी किया है? ये अमीर आदमी जो है देरी किया, देरी किया और ये देरी ही इसको नरक ले गया। देरी क्या किया है बोलने से, ये इतना इसका पास में धन दौलत था कि वो Lazarus को दया कर सकता था, Lazarus का तकलीफ को वो दूर कर सकता था, Lazarus का तकलीफ का समय में वो उसका काम आ सकता था। और वही एक्सपेक्टेशन का साथ में, वही आशा का साथ में भी Lazarus जो है गेट में बैठता था। लेकिन ये अमीर आदमी क्या किया है, ये अमीर आदमी जो है मतलब ही होके अपना ही लिए अपना से खाएगा, अपना से पहनेगा, अपना से मौज करेगा, औरों का कुछ परवाह नहीं है इसको, और क्या हो रहा है उसको कोई परवाह नहीं है। और इसीलिए ये जो देरी किया है, ये जो दूसरा पर दया नहीं करना, दूसरा पर कोई प्यार नहीं दिखाना, मदद नहीं दिखाना, यही चीज जो है इसके लिए क्या था बोलने से पाप था। Praise the Lord. इसके लिए यही पाप हो गया। पाप जो देखिए, पाप जो है दो प्रकार से होता है। एक जो है आप पाप को करता है ना, आप पाप को करता है यानी कि आप व्यभिचार करता है, वो पाप हो गया। आप चोरी करता है, वो पाप हो गया। आप किसी को मारपीट करता है, गाली गलौज करता है, बुरा भला बोलता है, वो पाप हो गया। चुगली करता है, पाप हो गया। पाप को आप कर रहा है। और दूसरा पाप जो है आप नहीं करके पाप कर रहा है ना, नहीं करके आप पाप कर रहे हैं। पहले आप करके पाप कर रहा है, दूसरा हो गया आप नहीं करके आप पाप को कर रहे हैं। नहीं करके मतलब क्या हो गया? मतलब जो यहां में ये आदमी जो है मदद नहीं किया है, दया नहीं किया है, सेवा नहीं किया है, यही इसके लिए पाप हो गया। Praise the Lord, Hallelujah.
Hallelujah.
तो इससे उसको मन फिराना चाहिए था। इससे उसका देखिए, बहुत सारा लोगों का पास में इतना धन दौलत होता है, लेकिन वो लोग उस धन दौलत से ईश्वर का सेवा नहीं करता है, लोगों का मदद नहीं करता है, और वो अपना ही लिए वो मौज करता है। ऐसा कितना है आप देखो, इंडिया में ही देखो, इंडिया में कितना आदमी गरीब है ना। ऐसा गरीब इंडिया जो बहुत गरीब देश है, मालूम है आपको। यहाँ में अमीर भी है, ऐसे बात नहीं है, लेकिन इसको डेवलपिंग कंट्री बोलता है। ये गरीब देश है, इंडिया एक गरीब देश है। बाहर में जाइए आप, पूरा इतना सारा लोग है जो खाना नहीं मिलके पूरा कहाँ कहाँ ऐसे तकलीफ में बैठ रहा, बाहर में जाने से दिखाई देता है। हम लोग सोचते हैं यहाँ में बैठ के हम लोग बाहर में सब ठीक होता होगा, ऐसा नहीं है। बहुत गरीब आदमी लोग हैं। लेकिन इंडिया में देखो आप, अंबानी जैसा आदमी है ना, अंबानी जैसे आदमी है जो रिलायंस जियो का मालिक, वो लोग कितना लोगों का मदद करते हुए आपको दिखाई देगा। लेकिन वो लोगों का शादी में वो लोग कितना खर्चा करता है, 1000 करोड़ खर्चा करता है वो लोग। शादी भी नहीं, उससे शादी से पहले अलग-अलग देश से क्या-क्या आर्टिस्ट लोग को बुला के पूरा रास्ता को सजा के ऐसे वो लोग खर्चा करता है। लेकिन कभी वो लोग को दिखाई नहीं देगा कुछ चैरिटी काम करते हुए, थोड़ा मोड़ा करता होगा। लेकिन इतना कोविड का समय में कितना लोगों को किया, बिल गेट बाहर से क्रिश्चियन नेशंस लोग पूरा इंडिया के लिए डोनेशन दिया, लेकिन इंडिया का भला लोग अडानी बोले, अंबानी बोलिए, कितना लोग को आप दिखाई देता है। तो यहां में ये आदमी के लिए क्या मन फिराना चाहिए था बोलने से, वो अपना अमीरी से जो सेवा नहीं कर रहा था उससे उसको मन फिराना, फिराना चाहिए था, लेकिन वो मन नहीं फिराया तो वो पाप हो गया। तो इसीलिए रिपेंटेंस ये इसके लिए वो पाप था। उसी प्रकार से हम लोगों का भी पाप होगा ना, ऐसा नहीं हम लोग यहाँ में पाप नहीं करने वाला आदमी है, हम करता है, आप करता है, लेकिन समय रहते, जब हमारा पास में समय है, जब हमारा पास में ताकत है, जब हमारा पास में ज्ञान है कि ये गलत है, इसको हमको नहीं करना है, ये इसको हमको करना है क्योंकि ईश्वर चाहता है इसको हम करूं, और उसको नहीं करता है तो वो पाप है। और उस पाप को हम इसी वक्त, इसी समय, आज से हमको छोड़ना है। Praise the Lord. क्योंकि मर जाने के बाद में कोई चांस नहीं है ना। ये अमीर आदमी जो नरक में पहुंच गया, उसके बाद में उसके लिए कोई चांस नहीं, कितना रो, कितना मन फिराओ, ईश्वर जो है दया करता है। Praise the Lord. अब जिंदा रहते वक्त जितना भी पाप करने से ईश्वर उसको माफ करेगा। आप मन को फिराने से, माफी मांगने से, उस गलती से आप पछताने से ईश्वर आपको माफ करेगा। ईश्वर का दया जो इतना बड़ा है, इतना बड़ा है कि आप ऐसा कोई पाप कर ही नहीं सकता है, ईश्वर आपको माफ नहीं देगा। जिंदा रहते हुए आप मन फिराने से, जिंदा रहते हुए उसको कन्फेस करने से ईश्वर माफ करेगा, चाहे कोई भी पाप हो ना। इस दुनिया का कानून में आपको सजा मिल सकता है, लेकिन स्पिरिचुअली ईश्वर आपको माफ करेगा। पाप का कॉन्सिक्वेंसेस आपको मिल सकता है, आप किसी को मर्डर कर दिया, आप जेल हो जाएगा, वो कॉन्सिक्वेंसेस है। लेकिन ईश्वर आप मर्डर करके भी ओ गलती हो गया, रो रो के ईश्वर का आगे जेन्युइनली रिपेंट होने से ईश्वर माफ करेगा उसको भी ना। रेप हो कोई भी, अगर वो व्यक्ति जो है मन फिराता है समय रहते तो उसको माफी मिलेगा। लेकिन ईश्वर का दया का लिमिट कब खत्म हो जाता है? जब मर जाने के बाद में। वो पाप को बुक के मर गया, वो पाप को लेके मर गया, रिपेंट नहीं हुआ है, ईश्वर का आगे नहीं आया, यीशु मसीह का चरणों में आके ईश्वर हमको माफ कर दो, आप मेरा पाप के लिए जान दिया था, मेरा लिए आप मरा है, हमको माफ करो बोल के रो रो के पछता के जब आता है तो उसको माफ मिलता है। लेकिन ईश्वर का दया जो है कब खत्म हो जाएगा? जब वो आदमी मर जाएगा तो उपाय नहीं है। वचन में बोला है it is appointed to die once, एक बार आपको मरना होगा, एक बार हमको मरना होगा, मरने के बाद में जजमेंट होना ही होना है, वो ईश्वर का नियम है। तो रिपेंटेंस जो है यहां पर क्या को बता रहा है बोलने से कि देरी मत करो ना, देरी मत करो। ईश्वर जो है आप एक कदम लेने से, हाँ, आप एक कदम लेने से ईश्वर जो है दस कदम लेके आपका तरफ आएगा, लेकिन पहला कदम आपको उठाना है। Praise the Lord, Hallelujah.
Hallelujah. Praise the Lord.
इसलिए रिपेंटेंस जो है देरी नहीं करना है।
तो रिपेंटेंस के लिए क्या है, वचन हम लोगों को बताता है रिपेंट होना। और दो नंबर में हम लोगों को क्या दिखाई दे रहा है यहाँ में कि आप अपना ईश्वर को चुन लो। जब आप जिंदा है आप अपना ईश्वर को चुन लो। कौन होगा आपका ईश्वर? यहाँ में ये जो अमीर आदमी का ईश्वर कौन था बोलने से, उसका धन दौलत, उसका पैसा था, उसी को वो मानता था, इसीलिए वो अपना ऊपर ही खर्चा करता है। इतना अमीर है कि उसको और कुछ दिखाई नहीं देता है पैसा का अलावा, अपना आप का अलावा। आप जिस चीज को सबसे ज्यादा प्यार करता है, जिस चीज को सबसे ज्यादा चाहता है, सबसे ज्यादा जिस चीज को पाना चाहता है, इच्छा रखता है उस चीज के लिए, वही आपका ईश्वर है। आपके लिए ईश्वर आपका खेती हो सकता है, आपके लिए ईश्वर आप, आपका ईश्वर आपका मिथुन लोग भी हो सकता है, आपके लिए आपका पैसा भी हो सकता है, खेती बाड़ी हो सकता है। हाँ, तो कोई भी चीज जिसको आप इतना चाहता है, इतना चाहता है कि उसको ही आप पूरा दिल, दिमाग, मन सब कुछ दे के रखा है, वही आपका ईश्वर है। Praise the Lord. उस चीज को आप इतना प्यार करता है, उस चीज को सबसे ज्यादा आप उसका बारे में सोचता है, वही ईश्वर है। तो इस अमीर आदमी के लिए उसका ईश्वर जो है उसका पैसा था, लेकिन Lazarus के लिए उसका पास में कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, इसीलिए उसके लिए सब कुछ ईश्वर हो गया। Praise the Lord. Lazarus का कुछ भी नहीं है तो इसीलिए ईश्वर उसके लिए सब कुछ है। ये अमीर आदमी के पास में सब कुछ है तो इसीलिए ईश्वर उसके लिए कुछ भी नहीं है। तो आपको यहां में समझना है कि आपको ईश्वर जो चुनने का अधिकार दिया है, सामर्थ्य दिया है, आप चुन सकता है, किसी भी चीज को आप चुन सकता है, ईश्वर बना सकता है। लेकिन चुनने का बाद में जो आपको परिणाम मिलेगा उस परिणाम को आप चुन नहीं सकता है। आप बोलेगा ये दुनिया में हम रहते वक्त हमको ये ईश्वर नहीं चाहिए, हमको चर्च नहीं आना, हमको ईश्वर के बारे में नहीं सुनना, हमको प्रार्थना नहीं करना, हमको पैसा चाहिए, हमको गाड़ी बंगला चाहिए, हमको खेती बाड़ी चाहिए, हमको मिथुन चाहिए, ये सब ही मेरा लिए इंपॉर्टेंट है। तो इसका पीछे आप भागते रहेगा, हाँ आपका मिथुन डबल हो जाएगा, आपका घर बड़ा हो जाएगा, आपका पैसा ज्यादा हो जाएगा, आपका खेती बढ़ जाएगा। लेकिन मर जाने के बाद में आप ये नहीं बोलना है ओ ईश्वर अभी हम आपको चाहिए, तो आपको नहीं मिलेगा। Praise the Lord. आज बोलेगा हम पिएगा, खाएगा, पिएगा, मौज करेगा, यही मेरे लिए सब कुछ है, यही मेरे लिए ईश्वर है, लेकिन मर जाने के बाद में नरक जाएगा, तो आप नहीं बोलना है ओ हमको स्वर्ग जाना है, नहीं। जब जिंदा रहते वक्त आप ईश्वर को नहीं चाहिए, अब जिंदा रहते वक्त आपको प्रार्थना, फास्टिंग, उपवास, हाँ वचन नहीं सुनना, वचन पालन नहीं करना, मर जाने के बाद में आप कॉन्सिक्वेंसेस को आप नहीं बोल सकता है हमको ये नहीं चाहिए, नहीं।
तो यहाँ में पैसा प्रॉब्लम नहीं है, हम जैसे शुरू में बोला है धन दौलत प्रॉब्लम नहीं है ना। वचन में आपको दिखाई देता है अब्राहम बहुत पैसा था उसका पास में, जोसेफ भी अमीर था, जोसेफ ऑफ अरिमथी न्यू टेस्टामेंट का वो भी बहुत अमीर था, जो बहुत अमीर था, इतना अमीर कि वो सबसे ज्यादा वो ही उस देश का सबसे अमीर आदमी था जोब, लेकिन वो ईश्वर को भी सबसे पहले रखता था। ईश्वर को अगर आप सबसे पहले रखेगा, पीछे जो है वो कम नहीं होता है, वो भी बढ़ते जाता है। लेकिन आप ये ऑर्डर को पीछे नहीं करना है, ईश्वर सबसे पहले होना है, ईश्वर को ही हम लोग उसको उसका जगह देना है। तो ये अमीर आदमी का प्रॉब्लम क्या था कि वो ईश्वर को ईश्वर नहीं देखा, बल्कि उसका धन दौलत पैसा को सेवा करने लगा। इसीलिए यहाँ में वचन में जब हम लोग दिखाई देता है, अ, सेम चैप्टर में, अ, सिक्सटीन का सिक्सटीन में हम लोगों को क्या दिखाई देता है बोलने से, you can not serve money and God. अब पैसा और ईश्वर का सेवा एक साथ नहीं कर सकता है, यानी कि दोनों को आप ईश्वर नहीं बना सकता, एक को बनाना है। तो आप किसको ईश्वर मानता है, आप चेक कीजिए अपना दिल का अंदर में। तीन नंबर में हमको यहां पर क्या दिखाई दे रहा है कि आज जो समझ है हम लोगों का कि हम लोग ब्लेसिंग बोलता है ना, द रियल ब्लेसिंग, जो सच्चा असली वाला जो ब्लेसिंग है वो वो नहीं है जो आप सोचता है। आप सोचता होगा कि बड़ा गाड़ी जो है ब्लेसिंग है, बड़ा घर जो ब्लेसिंग है, बड़ा खेती जो ब्लेसिंग है, लगते सोना चांदी ये सब ब्लेसिंग है, बीमार नहीं होना ये सब जो ब्लेसिंग है, ये सब जो ब्लेसिंग है। लेकिन ये असली वाला ब्लेसिंग जो है क्या है बोलने से, असली वाला ब्लेसिंग कभी-कभी Lazarus जैसा भी होता है। Praise the Lord. Lazarus बीमार था, Lazarus गरीब था, Lazarus अकेला था, लेकिन उसका साथ में ईश्वर का दया था, ईश्वर का नजर था, ईश्वर उसको चाहता था। क्यों? क्योंकि Lazarus भी ईश्वर को चाहता था, Lazarus भी ईश्वर को प्यार करता था, Lazarus भी ईश्वर को भरोसा करता था। इसीलिए द रियल ब्लेसिंग, कई बार बीमारी भी हो सकता है, कई बार गरीबी भी हो सकता है, कई बार अकेलापन भी, तकलीफ, दर्द, ये सब भी कई बार ब्लेसिंग हो सकता है। Praise the Lord. समझ में आ रहा है आप लोगों को? Praise the Lord. हम लोगों को क्या लग रहा था कि ये अमीर आदमी जो खा रहा है, पार्टी कर रहा है, अलग-अलग प्रकार का देश विदेश का अलग-अलग टेस्ट ले रहा है, पर्पल कपड़ा, अमीर राजा वाला कपड़ा पहन रहा है, तो ये ब्लेस्ड पर्सन है। लेकिन यहां में देखने से तो स्वर्ग कौन गया है? स्वर्ग तो Lazarus गया है, जो सबसे बड़ा अल्टीमेट ब्लेसिंग, जो सबसे बड़ा फाइनल ब्लेसिंग तो वो था।
तो अभी मैं ये नहीं बोल रहा कि आप धन दौलत, रुपया पैसा, गाड़ी बंगला, ये सब आपका ब्लेसिंग नहीं हो सकता। ईश्वर चाहने से वो भी देगा, ईश्वर का आशीर्वाद में आपको वो भी मिलेगा, हीलिंग चंगाई वो सब भी है, लेकिन वन साइडेड होके नहीं रहना हम लोगों को। ये ही ब्लेसिंग है, उसके अलावा नहीं। असली में ईश्वर का ब्लेसिंग जो है वचन में देखने से क्या है बोलने से, जब ईश्वर आपको फेवर करता है, जब ईश्वर का नजर आपका तरफ में है तो आप ब्लेसेड है। तो ईश्वर का नजर जो है आपका तकलीफ का समय में भी हो सकता है, दर्द का समय में भी हो सकता है, बीमारी का समय में भी हो सकता है, गरीबी में भी हो सकता है, उधारी में भी हो सकता है, लोग बुरा भला बोलने से भी, आ, लोग आपका तिरस्कार करने से भी, लोग आपको छोड़ देने से भी, अकेला होने से भी, आ, रो रहा होने से भी, आंसू गिर रहा होने से भी, अगर ईश्वर आपका साथ में है, ईश्वर का नजर आपका तरफ है तो आप ब्लेस्ड है। Lazarus को देखिए, अकेला था, Lazarus को देखिए तकलीफ में था, लेकिन मर जाने के बाद में एंजल आके ले गया उसको, अमीर आदमी को नहीं ले गया। तो अमीर के लिए एंजल नहीं आया है, अमीर के लिए तो नरक हो गया। तो आप सोचिए रियल ब्लेसिंग कैसा वाला चाहिए आपको। ईश्वर कभी भी ये प्रॉमिस नहीं किया है कि आपको दुख तकलीफ नहीं आएगा, बीमारी नहीं आएगा, ये ऐसा नहीं आएगा बल्कि कभी भी प्रॉमिस नहीं किया। बल्कि प्रॉमिस ये है कि दुख तकलीफ कष्ट आएगा, लेकिन वो सब का बीच में हम आपको नहीं छोड़ेगा बोला है। प्रेज the Lord. हम आपका साथ में रहेगा बोला है। वो प्रॉमिस है, वो ब्लेसिंग है। ईश्वर का इच्छा होने से आप मेहनत करेगा, आप मन ईश्वर में रख के, आप योजना बना के काम काज करेगा तो आपका भी आगे बढ़ेगा। तो उसमें भी वो भी ईश्वर उसके लिए भी आपके लिए रास्ता चौड़ा है, उसके लिए भी आपको रास्ता दिखाएगा ईश्वर। तो रियल ब्लेसिंग क्या चाहिए आपको, उसको आप देखिए। चार नंबर में फाइनल पॉइंट यहां में हम बोल के खत्म करेगा। चार नंबर में यहां में हम लोग जब जिंदा है तो हमारा नजर किस तरफ में है ना, हमारा नजर अनंत काल के लिए हम लोग जी रहे हैं ना, इस समय, इस पल, इस दुनिया के लिए हम लोग जी रहे हैं। खाने पीने में इस दुनिया में हमको क्या चाहिए, क्या सुख सुविधा चाहिए, अभी के लिए हमको क्या चाहिए, अभी के लिए, अभी के लिए, अभी के लिए। हमारा नजर जो है कीड़ा का जैसा सिर्फ देख रहा है क्या, कीड़ा लोग जो है अभी आंख का सामने में क्या है उसी को चाहता है, उसी को देखता है, उसका अलावा और कुछ नहीं देख पाता है। नजर जो है ऊपर नहीं जाता है, नजर जो है आगे तक नहीं देख सकता है, वो लिमिटेड होके बैठता है। सामने में क्या है, अभी का प्रॉब्लम क्या है, अभी का दुख क्या है, अभी का तकलीफ क्या है, अभी हमको क्या चाहिए, अभी हमको क्या पाना है, अभी हमको क्या जीने के लिए क्या क्या, ये सब पे हम लोग फंस के बैठा है क्या? ये अमीर आदमी जो रोज पार्टी कर रहा है, रोज खा रहा है, पी रहा है, यानी कि वो क्या फिलोसॉफी को लेके जी रहा है? हाँ, दुनिया में आया है तो हम मौज करेगा, खाएगा, पिएगा, उसका बाद में क्या है, क्या पता कल क्या होगा, तो ये सोच के वो बैठा हुआ। लेकिन Lazarus जो है उसका नजर जो है समय से पार स्वर्ग राज को देख रहा है, क्योंकि हमको तो एक दिन जाना ही है, चाहे सौ साल बाद में हो या पचास साल बाद में हमको जाना है। तो हमको स्वर्ग राज जो सबसे बड़ा ब्लेसिंग है उसको हमको चाहिए। आपको पता है अब्राहम जो वचन बताता है हेब्रू चैप्टर 11 वर्स 10 में, यहां में ऐसे बोला है, अब्राहम जो है तंबू गाड़ के बैठ के, उसमें बैठ के वो हमेशा स्वर्ग का ओर नजर लगाता था, उस घर को देखता था जिसका बनाने वाला जो ईश्वर है। Praise the Lord. यानी कि अब्राहम जो इस दुनिया में जीते हुए, दुनिया में रहते हुए हमेशा उसका नजर जो है स्वर्ग राज का ओर है। हमारा नजर जो है स्वर्ग राज का तरफ होना है। ये दुनिया में जो भी चीज दिखाई दे रहा है, वचन बताता है उस चीज पे नजर लगाओ जो कभी खत्म नहीं होगा। ईश्वर को हम लोगों को दिखाई नहीं देता, ईश्वर कभी खत्म नहीं होता है। स्वर्ग राज को कभी दिखाई नहीं देता है, स्वर्ग राज कभी खत्म नहीं होगा। अनंत जीवन कभी खत्म नहीं होगा। जो दिखाई दे रहा है आज आप हमको दिखाई दे रहा है, आज ये टेबल चेयर को दिखाई दे रहा है, फैन को दिखाई दे रहा है, सब खत्म होना है एक दिन। एक दिन ये बिल्डिंग भी गिर जानी है, धीरे धीरे करके सब खत्म हो जाता है, कुछ नहीं बचता है। गाड़ी बोलो, जो भी बोलो, सब सड़ जाएगा, सब खत्म हो जाएगा। लेकिन जो अनंत जीवन, स्वर्ग राज, पवित्र आत्मा, ईश्वर, ये सब जो है हमेशा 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 रहने वाला चीज लोग है। तो इसीलिए वचन में बताता है कि आपका नजर उस तरफ में हो जो कभी खत्म नहीं होगा, जो कभी समाप्त नहीं होगा। आपका धन दौलत, आपका रिश्ते नाते सब खत्म हो जाएगा, लेकिन ईश्वर, स्वर्ग राज कभी खत्म नहीं होगा। Praise the Lord. तो उसके लिए जीना है हम लोगों को। ऑफकोर्स ये दुनिया में जो कुछ भी चलता है उससे बेफिक्र नहीं होना है, प्रार्थना के साथ में सब कुछ करना है, जो कुछ भी हम लोग कर सकता है, लेकिन फाइनली हमारा नजर जो है स्वर्ग का ओर होना है। Praise the Lord. क्योंकि एक दिन हमको वहां जाना है, क्योंकि हम लोगों को ईश्वर का ओर ध्यान लगाना। इसीलिए वचन बताता है आपका ध्यान को ईश्वर में लगाओ ना। जिस चीज को आप ध्यान देता है उसमें आप मन भी देता है, जिस चीज में आपका नजर होता है उसमें आपका सब कुछ सोच विचार जाता है। तो फाइनली ये दोनों में से एक का नजर जो क्या था, इस दुनिया में खाना है पीना है, क्या अलग-अलग खाना है, क्या अलग-अलग कपड़ा है, क्या मौज मस्ती करना है, ये अमीर आदमी जो उसी का पीछे था। लेकिन Lazarus जो है दुख तकलीफ में होते हुए भी ईश्वर का और नजर लगाए, ईश्वर को पकड़े रहा, तो इसीलिए वो स्वर्ग राज को जाया, द रियल ब्लेसिंग को वो पाया है। ये दुनिया में हम लोगों को मौ-, मौका देता है ईश्वर उसका काम करने का, उसका इच्छा में चलने के लिए हम लोगों को मौका देता है। लेकिन उस मौका को हम लोग गवा देने से, ये अमीर आदमी जैसे उसको मौका था, अपॉर्चुनिटी था, जिंदा रहते हुए अपॉर्चुनिटी था Lazarus को दया करे, उसका पास में ताकत भी था, उसका पास में पैसा भी था, वो उसका पास में वो सब था जो ये Lazarus को वो तकलीफ से आज़ादी दिला सकता था, लेकिन वो मौका को वो खोया है, वो मौका को वो कदर नहीं किया है। आपको पता है लास्ट में प्रभु यीशु मसीह जब दोबारा वापस आएगा, मिड हेवन में, स्वर्ग में, मिड हेवन में वो पूरा उसका जो अपना है उसको एक तरफ करेगा और जो उसका अपना नहीं एक साइड करेगा बोला है जब वो आएगा। क्योंकि जब वो आएगा हम लोग सब रिजरेक्ट होगा, जो मर गया वाला लोग भी सब आत्मा जो वापस आएगा, नया शरीर मिलेगा, वो शरीर कभी नहीं मरने वाला, कभी, अ, खत्म नहीं होने वाला, कभी बीमार नहीं होने वाला। आदम और हवा पाप नहीं करने से पहले प्रभु यीशु मसीह मरों में से जी उठने के बाद में जो शरीर था, ग्लोरीफाइड बॉडी था, उसी प्रकार का बॉडी हम लोगों को मिलेगा बोला। और हम लोग स्वर्ग मिड आकाश में प्रभु जो है दो भाग करेगा बोला, एक साइड में उसका जो है धर्मी लोग और दूसरा स-, तरफ में जो उसका नहीं है, बकरी और सीप, हाँ? बकरी और सीप अलग-अलग करेगा। और ये धर्मी लोग को प्रभु यीशु मसीह देख के बोलेगा, जब हम भूखा था तुम ह-, हम लोगों को हमको खाना दिया, जब हम प्यासा था तुम हम लोग हमको पानी दिया, तुम लोग हमको पानी दिया, जब हम परदेसी था तुम, तुम जो है हम लोगों हमको अपना घर में रखा है, जब भूखा था, जब अकेला था तो तुम हमको मिलने आया।
ऐसे बोलेगा। तो ये धर्मी जन जो है चौंकेगा बोलेगा, वचन बताता है चौंक जाएगा, प्रभु हम लोग ये सब कब किया है? तो प्रभु जो है बोलेगा, तुम जो ये छोटा से छोटा, गरीब से गरीब को जो किया है वो हमको किया है। Praise the Lord. ये जो गरीब, ये जो तकलीफ, ये छोटा से छोटा से जो लोग हैं, मैथ्यू चैप्टर 26 फॉलोइंग में पढ़ने से आपको मिलता है, जो छोटा से छोटा को आपने जो किया, यानी कि गरीब से गरीब, तकलीफ से तकलीफ को जो किया है वो हमको किया है। Praise the Lord. तो ये अमीर आदमी जो है मौका को खो दिया, अपना अपॉर्चुनिटी को खो दिया। तो कॉन्सिक्वेंटली क्या हुआ कि वो ईश्वर को भी खो दिया है वो। Praise the Lord. तो ये चार वार्निंग हम लोगों को मिलता है कि हमको रिपेंट होना है जब हम लोगों के पास में मौका है। हम लोग अपना ईश्वर को, जो ईश्वर है उसी को ईश्वर बनाना है, ना कि ये दुनिया का चीज, ना कि ये दुनिया का सुख चैन, ना कि ये दुनिया का मतलब इवन ईश्वर का ब्लेसिंग भी कई बार आपके लिए ईश्वर हो सकता है, उसको भी आप समझना है। अब ईश्वर से ज्यादा जो ईश्वर दे रहा है, धन दौलत, खेती बाड़ी, जमीन जगह, ये सबको भी आप ईश्वर से ज्यादा प्यार करने से वो भी आपके लिए ईश्वर हो जाएगा। तो ईश्वर को ईश्वर रहने दीजिए, उसको रिप्लेस मत कीजिए। तीन नंबर में रियल ब्लेसिंग क्या है कि ईश्वर हमारे साथ में होना, वो सबसे बड़ा ब्लेसिंग है। तो ईश्वर का साथ में होना जो है, कई बार Lazarus का जैसा सिचुएशन भी हो सकता है, Lazarus जैसा अकेला भी हो सकता है, बीमार भी हो सकता है, गरीब भी हो सकता है, लेकिन भी ईश्वर साथ में है तो ब्लेस्ड है। और चार नंबर में फाइनली स्वर्गराज, इटर्नल लाइफ, प्रभु को देखकर हम लोग को जीना है, ना कि ये दुनिया का कुछ समय का खुशी, कुछ समय का मजा, कुछ समय का ये सब का पीछे हम लोग भाग के ईश्वर को छोड़ दे और स्वर्गराज का ओर से नजर हटा दे, तो हमारे लिए वो सबसे भयानक चीज होगा। अल्टीमेटली हम लोग ये जीवन हम लोग कैसे जीता है, एक जीवन है, ये जीवन हम लोग कैसे जीता है वो आने वाला जीवन को डिसाइड करेगा। प्रभु आप सबको आशीष दे। Thank you.